आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मैं बता दूँ कि मैंने अभी तक जो है टोटल सामान्य ज्ञान का यानी general knowledge का पाँच वीडियो डाल चुका है, ठीक है। और प्रत्येक वीडियो में सौ क्वेश्चन यानी टोटल पाँच सौ क्वेश्चन मैंने डाला हुआ है। और ये सारा क्वेश्चन पिछले साल परीक्षा में पूछे गए हैं, या वो railway के एग्जाम्स हो, ssc के एग्जाम्स हो, बैंकिंग के एग्जाम्स हो, या अन्य किसी भी स्टेट लेवल के एग्जाम्स हो, सभी का उसमें आपको क्वेश्चन मिलेगा। तो खासकर जो इस ssc और railway के तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये सारा वीडियो महत्वपूर्ण रहने जा रहा है। तो आज जो है मैं आपका ये छठवां वीडियो डाल रहा हूँ, तो इसमें भी टोटल सौ क्वेश्चन यानी टोटल अब हमारा छः सौ क्वेश्चन का जीके हो जाएगा, ठीक है, इस वीडियो को ले करके। और साथ ही साथ मैंने DECEMBER का CURRENT AFFAIRS भी डाल दिया, उसे भी जाकर देख लें, ठीक है। उसके लिए मैं एक काम करता हूँ, इन सभी का प्लेलिस्ट का लिंक जो है वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ठीक है। जो भी सारा चीज़ रहेगा वो आप जाकर देख लेंगे। और साथ ही साथ मैं बता दूँ, हमारे जो चैनल है ExaMania NotiBox, वो जितने भी सारे आगामी सरकारी परीक्षाएँ होती हैं उसकी जानकारी देती है। तो हमारे चैनल को अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और bell icon को प्रेस ज़रूर कर लें, ठीक है। तो देखिए, मैंने जो यहाँ पे पोस्ट किया था कि टॉप100 GK का छठवां वीडियो कब डालूँ, तो आप लोगों ने सबसे ज़्यादा वोट दिया है चार जनवरी को। आपने कहा कि चार जनवरी को वीडियो डाल दीजिए छठवां का, छठवां टॉप100 GK का। तो चार जनवरी दो हज़ार बाईस को इकतालीस परसेंट लोगों ने वोट किया, आप लोगों ने वोट किया। पाँच जनवरी को आप अठारह परसेंट कह रहे हैं, जबकि छः जनवरी को बारह परसेंट और सात जनवरी को आप कह रहे हैं अठारह परसेंट और आठ जनवरी को कह रहे हैं बारह परसेंट। तो इस हिसाब से जो है मैं चार जनवरी यानी आज ही के डेट में इस वीडियो को रिलीज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये है हमारा, अ, वीडियो संख्या छः और ये है हमारा टॉप100 GK और पिछले वर्षों में पूछे गए प्रश्नों का हल। क्या है? पिछले वर्षों में पूछे गए प्रश्नों का हल। और ये सारा प्रश्न जो है वो railway के एग्जाम से लिए गए हैं, ssc के एग्जाम से लिए गए हैं, बैंकिंग के एग्जाम से लिए गए हैं, डीआरडीओ के एग्जाम से लिए गए हैं और ssc, अ, स्टेट एग्जाम से लिए गए हैं और अन्य परीक्षाओं में भी ये काम आएँगे, ठीक है। और यहाँ पे प्लीज़ सब्सक्राइब our channel, यानी हमारे चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, ताकि किसी भी प्रकार का अपडेट ना छूटे। तो देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमारा है कि अल्पाका, क्या नाम है, अल्पाका से क्या प्राप्त होता है? तो हमें अल्पाका से ऊन या फाइबर प्राप्त होता है, ठीक है। दूसरा नंबर देखिए, विश्व में सर्वाधिक ऊन कहाँ पाया जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, ठीक है। अच्छा, अगला, टमाटर क्या है? तो टमाटर एक फल होता है, ठीक है। क्यों और इसमें क्या पाया जाता है? तो इसमें लाइकोपीन पाया जाता है, ठीक है।
अगला देखिए, लौंग। लौंग जो होता है ना, तो लौंग का हम लोग जो प्रयोग करते हैं मसाला वगैरह बनाने में, तो इसका लौंग का कली का हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है, लौंग की कली को, ठीक है। अगला देखिए, ज्वालामुखी विस्फोट क्या कहलाता है? तो सॉरी, ज्वालामुखी जो विस्फोट होता है, यानी ज्वालामुखी का जो विस्फोट होता है वो किस कारण होता है? तो भूकंप आने के कारण होता है, ठीक है। पांचवा नंबर, भूकंप का जो उद्गम स्थल होता है, मतलब जहाँ से भूकंप निकलती है, जहाँ से, जहाँ भूकंप एक्टिव रहता है उस स्थल को, उसको क्या कहते हैं? केंद्र कहते हैं। क्या कहा जाता है उसको? केंद्र कहा जाता है। भूकंप का केंद्र कहा जाता है जहाँ से भूकंप का उद्गम स्थल होता है। और जहाँ इसे महसूस करते हैं उस ज़मीन को या उस स्थान को क्या कहते हैं? तो उसे अधिकेंद्र कहते हैं। क्या कहते हैं? अधिकेंद्र कहा जाता है, अधिकेंद्र कहा जाता है, ठीक है। अगला देखिए, अगला हमारा है कि भूकंप की तीव्रता जो होती है ना, उस भूकंप की तीव्रता को किससे मापा जाता है? तो भूकंप की तीव्रता को हम लोग जो मापते हैं वो मापते हैं रिक्टर पैमाने पर। किस पर मापते हैं? रिक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता को मापा जाता है। अगला, सिस्मोलॉजी, क्या नाम है? सिस्मोलॉजी क्या है? तो सिस्मोलॉजी में भूकंप का अध्ययन किया जाता है। किसका अध्ययन किया जाता है? भूकंप का। तो भूकंप के अध्ययन को ही सिस्मोलॉजी कहते हैं। अगला, डीटीपी। डीटीपी एक वैक्सीन है जिसमें पी का मतलब क्या होता है? पर्टुसिस, टी का मतलब क्या होता है? टिटनस, और डी का मतलब क्या होता है? डिप्थीरिया, ठीक है, डिप्थीरिया, टिटनस, पर्ट्यूसिस, ठीक है। अगला देखिए, लिंगानुपात का क्या, लिंगानुपात मतलब आप क्या समझते हैं? लिंगानुपात का अर्थ होता है कि एक हज़ार पुरुषों में कितनी महिलाएँ हैं उसको दर्शाता है। जैसे कि अगर हम बोलें कि किसी स्थान पे नौ सौ महिलाएँ हैं प्रति हज़ार में, यानी प्रति हज़ार पुरुष में कितनी महिलाएँ हैं? नौ सौ महिलाएँ हैं। ये होता है लिंगानुपात, ठीक है। दस नंबर देखिए, अदरक क्या है? अदरक एक प्रकंद है। क्या है? एक प्रकंद यानी तना है। इसके साथ ही हल्दी, सक, सलकंद, ये सब भी उसका ही उदाहरण है, ठीक है। मूसला जड़ क्या है? जैसे गाजर एक जड़ है, सलजम जड़ है, मूली, ये सब जड़ में आता है, ठीक है, जड़ों में यानी रूट्स में आता है, रूट्स का भाग है। बर्लिन की दीवार कब गिराई गई? तो उन्नीस सौ नब्बे में, वन नाइन एट नाइन में, ठीक है।
देखिए सहस्त्रपाद, जिसको अंग्रेजी में मिलीपेड कहते हैं, एक कीड़ा है जिसे फिर गोजर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गोजर कहते हैं। और इसमें सर्वाधिक पैर होता है, यानी सबसे ज़्यादा पेड़, पैरों वाला सहस्त्रपाद क्या है? गोजर है, ठीक है। चौदह नंबर देखिए, सत्यजीत राय, क्या नाम है? सत्यजीत राय। उन्नीस सौ बानबे, उन्नीस सौ बानबे में एक विशेष ऑस्कर प्राप्त किया था, ठीक है। और सत्यजीत राय कौन थे? तो बंगाल के थे, ठीक है, और उन्हीं को मिला था एक ऑस्कर, ठीक है। और निर्देशन के लिए, विशेष निर्देशन के लिए इन्होंने निर्देशन किया था, जिसके लिए मिला था। अच्छा, ए आर रहमान को आप जानते होंगे, तो इन्हें भी क्या मिला है? ऑस्कर मिला है। तो म्यूज़िक के आ, ये इनको मिला था, आ, इनको संगीत में मिला था क्या? आ, ए, आपका पुरस्कार मिला था। ए आर रहमान को संगीत में मिला था। इसके अलावा आप देखिए यहाँ पे कॉकरोच, जो कॉकरोच होता है उसमें कुल कितने आ, कितने उसके कॉकरोच का हृदय जो होता है वो कितने कोष्ठों में बटा हुआ है, यानी उसका जो हार्ट है वो तेरह कोष्ठों में बटा हुआ है। अगला देखिए ग्रैंड स्लैम। ग्रैंड स्लैम एक साल का टूर्नामेंट होता है जिसमें Australian Open, France Open, Wimbledon Open और यूएसए ओपन खेला जाता है, ठीक है। और ये जो ग्रैंड स्लैम होता है, ठीक है, ये टेनिस का खेल होता है जिसमें तीनों ही ऑस्ट्रेलियन हो, फ्रांस हो या विंबलडन हो, ठीक है, और यूएसए हो, ये सारा जो ओपन्स होता है ये टेनिस के लिए है, ठीक है। अगला देखिए प्रोटॉन में क्या पाया जाता है? तो धनात्मक आवेश यानी पॉजिटिव आयन्स पाया जाता है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन, ज्यामिति का जनक किसे कहा जाता है? तो ज्यामिति का जनक कहा जाता है पाइथागोरस को। अच्छा, चिकित्सा विज्ञान का जनक किसे कहते हैं? तो हिपोक्रेटस को कहते हैं, ठीक है। चिकित्सा विज्ञान का जनक हिपोक्रेटस को कहा जाता है। विश्व का सबसे ऊंचा इमारत क्या है? बुर्ज खलीफा कहाँ है? सऊदी अरब में है, ठीक है। अच्छा, अमरकोश क्या है? अमरकोश हमारा जो है एक प्राचीन सांस्कृतिक शब्द है, ठीक है। अमरकोश हमारा क्या है? एक प्राचीन सांस्कृतिक शब्द है, याद रहेगा। शब्दकोश है यानी डिक्शनरी है, क्या है? डिक्शनरी है एक, ठीक है। अगला अमर सिंह, अमर सिंह ने ही लिखा था अमरकोश को, ठीक है। और अमरकोश क्या है अभी बताएं, एक शब्दकोश है यानी डिक्शनरी है। किसका, कौन सी भाषा का? तो संस्कृत भाषा का डिक्शनरी है। अगला हर्षचरित्र, क्या? हर्षचरित्र किसने लिखा? तो बाणभट्ट ने लिखा था। किसने लिखा था हर्षचरित्र? बाणभट्ट ने लिखा था।
कामरूप साम्राज्य का संबंध किस राज्य से है? तो असम राज्य से है, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखिए, अहोम जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो अहोम जनजाति हमारा असम में पाई जाती है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, radar, R A D A R, radar का पूरा नाम क्या है? तो रडार का पूरा नाम है radio detection and ranging, A for and, ठीक है, R for radio, D for reduction, A for and, ठीक है, और R for ranging, radar. Radar का क्या काम होता है? यह संकेतों का ग्रहण करता है, ठीक है, कौन सा विमान आ रहा है, कौन सा विमान जा रहा है, इसका ये पता रखता है, ठीक है। Question number twenty seven, N H N A H C O three, तो इसको कहते हैं क्या? बेकिंग सोडा कहा जाता है, इसका रासायनिक सूत्र है, इसका सोडियम बाई कार्बोनेट इसको बोलते हैं, ठीक है, सोडियम बाई कार्बोनेट। और इसका दूसरा नाम क्या है? खाने का सोडा, ठीक है। एवं इसका प्रयोग किस में होता है? अग्निशामक यंत्र के रूप में होता है और बेकरी उद्योग में होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखिए, धोवन सोडा यानी धोने का सोडा का सूत्र क्या होता है? N A two C O three, sodium carbonate इसको कहा जाता है। और इसका प्रयोग कहाँ होता है? ग्लास के निर्माण में, कागज उद्योग में, जल की स्थायी कठोरता को दूर करने में, ये सब में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। ट्वेंटी नाइन देखिए, सुएज नहर, किसका बात हो रहा है? सुएज नहर। सुएज नहर किसको जोड़ती है? तो लाल सागर को जोड़ती है और भूमध्य सागर को आपस में जोड़ती है। लाल सागर और भूमध्य सागर को सुएज नहर जोड़ती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, C A G, CAG, C E C और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की से, सेवानिवृत्ति, मतलब कब उन्हें रिटायरमेंट मिलता है? तो पैंसठ वर्ष की आयु में उन्हें रिटायरमेंट मिलता है। अगला, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो सर्वोच्च न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो दिलाते हैं। थर्टी टू नंबर, राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किन्हें देते हैं? तो उपराष्ट्रपति को देते हैं, ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट को देते हैं। अगला, सबसे पहले पहिया किसने बना, किसका बना था? तो लकड़ी का बना था, ठीक है, यानी वुड का बना था। अगला देखिए, ग्रीन हाउस प्रभाव पड़ता है किसके कारण? तो कार्बन डाइऑक्साइड के कारण। अगला देखिए थर्टी फाइव, प्रकाश संश्लेषण से क्या होता है? तो वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड घटती है, ठीक है, अतः वातावरण में पेड़ों को लगाना चाहिए ताकि ग्रीन हाउस प्रभाव ना पड़े। क्योंकि पता ही है कि पेड़ों को लगाने पर क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड वो लेता है, जिसके कारण कार्बन डाइऑक्साइड का वातावरण में कमी होता है और इससे green house gas, green house का प्रभाव कम होता है, ठीक है।
थर्टी सिक्स देखिए, भीमबेटका की गुफाएं कहाँ हैं? तो भीमबेटका की गुफाएं हमारा मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है। कौन सा जिला? रायसेन जिले में है। भीमबेटका और होशंगाबाद का आदमगढ़ से शैल चित्रकारी मिली है। कौन सी चित्रकारी मिली है? शैल चित्रकारी। मुख्यतः शिकार करते हुए दिखाए गए हैं और ये चित्रकारी जो है शेर शैल चित्रकारी, ये मुख्यतः शिकार करते हुए दिखाए गए हैं। अगला देखिए थर्टी एट, मालविकाग्निमित्रम, क्या नाम है? मालविकाग्निमित्रम के लेखक कौन है? तो कालिदास हैं, ठीक है। मालविकाग्निमित्रम किसने लिखा? कालिदास ने। कालिदास ने लिखा है और क्या इसके अलावा लिखा है? ऋतु संहार, मेघदूत, रघुवंश, ये सब कालिदास ने लिखा है, ठीक है। अगला देखिए, संस्कृत में विद्वान कौन थे? कालिदास थे। तो कालिदास जो है वो संस्कृत में विद्वान थे। माइकल फेल्प्स कौन है? तो यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के एक तैराकी हैं, ठीक है, और बहुत ही ये नामी तैराकी है। हमारा एक देश है अफ्रीका में जमैका, तो जमैका के धावक कौन है? उसेन बोल्ट, ठीक है, और ये बहुत ही विख्यात धावक है, बहुत तेज दौड़ते हैं। क्या नाम है? Usain Bolt. अगला देखिए, भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त थे सुकुमार सेन। अगला देखिए, प्रथम महिला मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बनी? रामा देवी। अच्छा, अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस को तक क्या है? ये अनुच्छेद जो है ये निर्वाचन से संबंधित है, ठीक है, निर्वाचन आयोग से संबंधित है। जिसका वायरस फैलता है, अच्छा जीका वायरस, एक वायरस का नाम सुने होंगे जीका वायरस, ये क्यों फैलता है? मच्छरों के द्वारा फैलता है, ठीक है। ग्राफिन का नाम सुना है? ग्राफिन क्या है? एक ग्राफिन एक कार्बन का अपर रूप है। साथ ही साथ ग्रेफाइट और हीरा भी इस कार्बन का ही अपर रूप होता है। अच्छा, ग्रेफाइट क्या है? विद्युत का सुचालक है, यानी इससे करंट पैदा होता है, लेकिन ये एक अधातु है। तो कह सकते हैं ऐसे अधातु जो विद्युत का सुचालक है वो है ग्रेफाइट, और ये क्या है? कार्बन का अपर रूप है। जैसे कि हम लोग पेंसिल यूज़ करते हैं लिखने के लिए, तो पेंसिल में जो काला कलर का जो होता है पेंसिल इसमें अंदर में, वही हमारा ग्रेफाइट है, ठीक है। हीरे का अपवर्तनांक पूछ सकता है, कितना होता है? टू पॉइंट फोर होता है हीरे का अपवर्तनांक, ठीक है। अच्छा, बोट क्या है? तो बोट है काले हीरो को, काले हीरे को बोट कहते हैं। किसे कहते हैं? काले हीरे को बोट कहते हैं। बोट का प्रयोग कहाँ होता है? शीशा काटने में किया जाता है, ठीक है। अगला देखिए, जीका वायरस सबसे पहले कहाँ पाया गया था? तो बंदरों में पाया गया था। अगला, डीआरडीओ द्वारा निर्मित क्या है? आकाश। आकाश डीआरडीओ द्वारा निर्मित एक मिसाइल है जो सतह से हवा, जो कहाँ से कहाँ तक, सतह से हवा में मार कर सकता है। क्या नाम है? आकाश। किसने बनाया? डीआरडीओ ने बनाया। सूर्य का अध्ययन के लिए 2019-20 में आदित्य नामक अंतरिक्ष यान किसने भेजा? तो इसरो ने भेजा था। किसने भेजा था? इसरो ने भेजा था। इसरो ने सूर्य के अध्ययन के लिए दो हज़ार उन्नीस उन्नीस बीस में आदित्य नामक अंतरिक्ष यान भेजा। इसरो की स्थापना कब हुई? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनसत्तर को किया गया। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनसत्तर को, 1969 में। इसरो का पूरा नाम क्या है वो आप लिख लेंगे, ठीक है। स्वतंत्रता मिलने से पहले कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो एनी बेसेंट थी। कब बनी थी? 1917 में बनी थी। कैसे? तो मद्रास कांग्रेस का अधिवेशन जब हो रहा था उस वक्त एनी बेसेंट को चुनी गई थी, ठीक है। अच्छा, एनी बेसेंट कहाँ की रहने वाली थी? तो आयरलैंड की रहने वाली थी, यानी हमारे भारत की नहीं थी। महिला थी जिन्हें भारत में होम रूल आंदोलन का जनक भी कहा जाता है। तो अगर पूछे कि होम रूल आंदोलन का जनक किन्हें कहा जाता है, तो आयरलैंड की जो महिला थी एनी बेसेंट, उसे कहा जाता है। एनी बेसेंट 1917 में भारत की या भारत कांग्रेस की क्या बनी थी? महिला अध्यक्ष बनी थी, प्रथम महिला अध्यक्ष, ठीक है। अगला देखिए 56 नंबर, 1925 में कानपुर कांग्रेस अधिवेशन हुआ था, ठीक है, जिसमें सरोजिनी नायडू जो थी ना उसको कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। तो हम लोग कह सकते हैं अगर पूछता कि भारत की प्रथम महिला कांग्रेस अध्यक्ष कौन है जो भारतीय है, तो भारतीय अगर बोले तो सरोजिनी नायडू, लेकिन प्रथम महिला बोलती है तो क्या बोलते हैं? एनी बेसेंट, ठीक है, क्योंकि वो भारतीय नहीं थी, कहाँ की थी? आयरलैंड की थी। अगला ग्लूकोमीटर, देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ग्लूकोमीटर क्या है? तो चिकित्सक उपकरण है, ठीक है। अगला जलयानों के समय, जलयानों के समय को कौन मापता है? तो जलयान जो होते हैं ना उसके समय को कौन मापता है? क्रोनोमीटर मापता है, ठीक है। क्रोनोमीटर के द्वारा जलयानों के समय को मापा जाता है। अच्छा, डायनामोमीटर का यहाँ पे बात हो रहा है, तो डायनामोमीटर क्या है? डायनामोमीटर द्वारा इंजन द्वारा उत्पन्न शक्ति को मापा जाता है, ठीक है। अच्छा, अगला देखिए, समुद्र की गहराई को कौन मापता है? तो समुद्र की गहराई को मापता है फैदोमीटर। कौन मापता है? फैदोमीटर। अच्छा, पानी के सतह पर तेल का पता लगाने वाला यंत्र क्या है? क्या कहलाता है? ग्रेवीमीटर, ठीक है। तो ग्रेवीमीटर द्वारा पानी के सतह पर अगर तेल है तो उसका पता लगाया जाता है। अगला देखिए, तारों का व्यास किससे मापते हैं? स्क्रू गेज से मापते हैं, ठीक है। अच्छा, गैस का दबाव किससे मापते हैं? तो मैनोमीटर से मापते हैं गैस का दबाव। अगला देखिए जीएसटी, बताइए जीएसटी मोदी सरकार ने लगाया था, इसका पूरा नाम होता है गुड्स एंड सर्विस टैक्स। कब लाया गया? तो 2015 में संसद में पेश किया गया था, जबकि 2016 में इसे पारित किया गया, यानी लागू कर दिया गया था, ठीक है। संसद में लाया गया था 2015 में, जबकि 2016 में इसे पारित किया गया था। किसे? जीएसटी को।
सिक्सटी फाइव नंबर देखिए, विश्व श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? एक मई को मनाया जाता है, ठीक है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस तीन मई को मनाया जाता है। अगला देखिए, विश्व आतंकवाद निरोधी दिवस कब मनाया जाता है? इक्कीस मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? इक्कीस मई को विश्व आतंकवाद निरोधी दिवस मनाया जाता है। अच्छा, जैविक विविधता दिवस कब मनाया जाता है? बायोडाइवर्सिटी दिवस तो बाईस मई को मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है, ठीक है। भीमबेटका क्या है? भीमबेटका अभी बताए थे, भीमबेटका पाषाण आश्रय है। क्या पाषाण आश्रय रॉक शेल्टर है के लिए प्रसिद्ध है, जो कहाँ है? मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है, अभी बताए थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन देखिए, भा, भारत अपना पहला उपग्रह कब छोड़ा छोड़ा था? तो उपग्रह छोड़ा था आर्यभट्ट उन्नीस सौ पचहत्तर में। अच्छा, पेड़ पौधों में भोजन हेतु जरूरी चीज़ क्या चाहिए होता है? प्रकाश संश्लेषण, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से पेड़ पौधे अपना भोजन को बनाती है, ठीक है। अगला देखिए सेवेंटी थ्री, जब पेड़ पौधों में प्रकाश संश्लेषण, इसको अंग्रेजी में फोटोसिंथेसिस कहते हैं, ठीक है, होता है, तब सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण किया जाता है और ऑक्सीजन को क्या किया जाता है? बाहर किया जाता है। ये फाइव क्लास का क्वेश्चन है। पौधों की पत्तियाँ हरी क्यों दिखती है? क्योंकि इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है। क्या पाया जाता है? क्लोरोफिल, ठीक है। क्लोरोफिल के कारण पौधों की पत्तियाँ हरी दिखती है, है ना। क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है? तो पूछता कोई कि क्लोरोफिल में पाया जाता है मैग्नीशियम। अब आप इस तरह से याद रखें कि पेड़ पौधों की पत्तियों में क्लोरोफिल पाया जाता है और क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है? मैग्नीशियम पाया जाता है। अगला देखिए, क्लोरीन गैस में क्या होता है? क्लोरीन गैस जो है ना वो रंगहीन है, मतलब उसमें किसी प्रकार का कलर नहीं होता और गंधहीन है, मतलब किसी प्रकार का उससे कोई गंध नहीं निकलता है क्लोरीन, ठीक है। क्लोरीन का उपयोग किसमें होता है? तो ब्लीचिंग पाउडर के रूप में होता है, सी ए सी एल टू बनाने के लिए उपयोग होता है, जो पानी को क्या करता है? शुद्धिकरण करता है। अगला देखिए, वायुमंडल में वायुमंडल में कितना प्रतिशत नाइट्रोजन गैस है? तो वायुमंडल में अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन गैस है, ठीक है। अगला देखिए, हाइपो हाइपोथर्मिया क्या है? तो जब मानव शरीर का तापमान सामान्य से कम हो जाए, यानी मानव शरीर का तापमान क्या होता है? थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस, लेकिन उससे अगर कम हो जाए तो हाइपोथर्मिया कहेंगे। लेकिन जब हाइपरथर्मिया बोले, इसमें दोनों में डिफरेंस है, ठीक है, हाइपोथर्मिया, हाइपरथर्मिया। हाइपरथर्मिया में क्या होता है? मानव शरीर का तापमान जो है वो सामान्य से बढ़ जाता है, ठीक है। अच्छा, मानव शरीर का सामान्य तापमान क्या है? थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस, और फ़ॉरेनहाइट में बोले तो ninety eight point six degree Fahrenheit, और केल्विन में बोले तो एक तीन सौ दस केल्विन, ठीक है।
सॉफ्टवेयर प्रोग्राम में त्रुटियों की जाँच करने की विधि को क्या कहते हैं? तो डिबगिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? डिबगिंग। करगिल युद्ध भारत पाकिस्तान के बीच हुआ था, कब हुआ था? उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था। कोड क्या था? ऑपरेशन विजय। और ये करगिल युद्ध बिना किसी सूचना के अचानक से हो गया था, इसलिए ये था ना किसी प्रकार का घोषित नहीं था, मतलब ये ना तो पाकिस्तान सरकार और ना ही भारत सरकार के द्वारा इसको पहले घोषणा किया गया था, ठीक है। करगिल युद्ध का क्या था कोड? ऑपरेशन विजय। किसके किसके बीच हुआ? भारत पाकिस्तान उन्नीस सौ निन्यानवे में, ठीक है। अगला हमारा करगिल युद्ध कब चला, कब तक चला? तो 26 जुलाई 26 जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे तक चला। और 26 जुलाई को हम लोग करगिल युद्ध दिवस मनाते हैं, विजय दिवस। 26 जुलाई को हम लोग क्या मनाते हैं? करगिल विजय दिवस, ठीक है। अच्छा, 2015 के विश्व क्रिकेट कप की मेज़बानी किसने की था, किया था? तो न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया ने किया था, ठीक है। किसान का मित्र किसे कहा जाता है? तो केंचुओं को किसान का मित्र कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि इसमें नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है कौन? केंचुआ। अब देखिए एक कथन दिया है कि मानव के लिए यह एक छोटा कदम मानवता के लिए एक बड़ी छलांग है। ये किसने कहा था? तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग। और नील आर्मस्ट्रॉन्ग कौन है? तो उन्नीस सौ उनसत्तर में यानी 1969 में चाँद पर पहुँचने के बाद कदम रखते हुए कहा था। और वो किस अंतरिक्ष यान से गए थे? तो उनका अंतरिक्ष यान का नाम था अपोलो 11। क्या नाम था? अपोलो 11, ठीक है। अगला देखिए, ऑक्सी ऑक्सीडाइजिंग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट द्वारा क्या किया जाता है? पेयजल का शुद्धिकरण किया जाता है, याद रहेगा। सूचना का अधिकार अधिनियम यानी राइट टू इंफॉर्मेशन आरटीआई कब लागू किया गया? 2005 में लागू किया गया। विक्टोरिया मेमोरियल हॉल, क्या विक्टोरिया मेमोरियल हॉल कहाँ है? तो कोलकाता में है। यह यूनेस्को का वैश्विक विरासत सूची में भी शामिल किया गया है, ठीक है। अगला देखिए, गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? तो गेटवे ऑफ इंडिया हमारा मुंबई में है। अच्छा, गेटवे ऑफ इंडिया किसने बना, कब बनाया गया? तो 1911 में बनाया गया था, जब राजा जॉर्ज पंचम और रानी मेरी भारत आई थी, तब 1911 में गेटवे ऑफ इंडिया बनाया गया था। विक्टोरिया मेमोरियल की स्थापना किसने की थी? तो विक्टोरिया मेमोरियल की स्थापना लॉर्ड कर्जन ने किया था। किसने? लॉर्ड कर्जन ने किया था, ठीक है। कहाँ है विक्टोरिया मेमोरियल? कोलकाता में है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए, महारानी विक्टोरिया के नाम पर ही विक्टोरिया मेमोरियल का नाम रखा गया था, ठीक है, ये याद रखें। इंडिया गेट आ, जो है वो प्रथम विश्व युद्ध में मारे गए सैनिकों के याद में 1924 में बनाया गया था। कब? 1924 में इंडिया गेट बनाया गया था। तो और प्रथम युद्ध कब हुआ था? 1914 से लेकर 1918 तक। और द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक, याद रहेगा। अगला देखिए, बिस्मार्क ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को जाना जाता है, ठीक है। और इन्हें लौह पुरुष भी कहा जाता है, यानी यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है भारत में, भारत के आयरन मैन किसे, यानी लौह पुरुष सरदार पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल को ही कहा जाता है। अच्छा, सरदार की उपाधि सरदार पटेल जी को 1928 में दी थी किसने? बारदोली में किता, किसान का सत्याग्रह जो हुआ था ना, किसान का, किसान का जो आंदोलन हुआ था बारदोली में, उसमें जब सफलता मिली थी सरदार वल्लभ भाई पटेल को, उस कारण से ही महात्मा गांधी जी ने महिलाओं की ओर से दिया था। क्या दिया था? उनका नाम दिया था सरदार, ठीक है। सरदार की उपाधि का नाम महात्मा गांधी ने महिलाओं की ओर से दिया था जब 1928 में उन्हें बारदोली किसान आंदोलन में सफलता मिली थी। आखिरी क्वेश्चन देखिए, भारत सरकार द्वारा र चिन्ह को वर्ष 2010 में अपनाया गया था। ये जो इस तरह का रुपया को हम लोग लिखते हैं तो रुपया को कुछ इस स्टाइल से लिखा जाता है, तो इसी चिन्ह को भारत सरकार ने एक्सेप्ट किया था। और इसको दिया किसने था? उदय कुमार ने। किसने? उदय कुमार नाम के एक व्यक्ति ने सुझाव दिया था कि रुपया का चिन्ह जो होना चाहिए कुछ इस तरह से होना चाहिए, ठीक है। थैंक यू. लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। You all are my family, आप हम, आप सभी हमारे परिवार के जैसे हैं। Please support my YouTube channel ExaMania NotiBox. और यहाँ पे देखिए लास्ट में अगला टॉप हंड्रेड का जो वीडियो है, ठीक है, यानी सातवां वीडियो, वो जल्द मैं लेकर आऊँगा, ठीक है। दोबारा कहना चाहूँगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले जितने भी सारे आगामी सरकारी परीक्षाएं हैं, आने वाले प्रत्येक मंथ के CRENT AFFAIRS हैं और चाहे टॉप100 GK हो, सभी यहाँ पे मिलेंगे। तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।